जैसा कि आपने थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि आज हम किस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, और वो टॉपिक है हमारा अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड, जो कि पूरे 8000 करोड़ रुपए का मार्केट पूरे भारत में देखा जाए तो अगरबत्ती इंडस्ट्रीज जो कि पूरे 8000 करोड़ रुपए की है। और ये बात मैं हवा हवाई में नहीं कह रहा हूँ, सुनने में आपको थोड़ा अटपटा ज़रूर लगा होगा। इसका प्रूफ मैं कुछ वीडियो में आपको आगे दिखाऊंगा। तो हेलो गाइस, मैं हूं Manish. कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। टॉपिक में जाने से पहले अगर आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि अगरबत्ती business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगी। तो अभी हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर और जो 8000 करोड़ वाली जो बातें थी उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे होंगे, तो स्क्रीन के ज़रिए से आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। तो सबसे पहले डाटा चेक कर लेते हैं अपन, डाटा ठीक है। और उसके बाद आप, आप भी आप चेक करना चाहे तो चेक कर सकते हैं। सिंपली आपको गूगल में जाना है और गूगल में आपको सर्च करना है agarbatti market size in 2021, और यहाँ से सर्च करने पर आपको दो तीन वेबसाइटें दिखेंगी। बहुत सारी वेबसाइट है जिसमें बहुत सारी वेबसाइट में जो है इस चीज़ को बताया गया है। तो सिंपली हम एक साइट में जो है क्लिक करते हैं, तो यहाँ से आप समझिए, तो इस, इस वेबसाइट में जो है लिखी हुई है ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब 2020 में कोविड नाइन्टीन में दुनिया भर में व्यवसायों को गंभीर रूप से बाधित किया और भारत के अगरबत्ती उद्योग को कम मांग की कमी का सामना करना पड़ा। जैसा कि कोरोना के टाइम में आपको मालूम ही होगा कि बहुत सारे जो है मैन्युफैक्चरर्स हो या फिर और जो छोटी बड़ी कंपनियां थी काफ़ी बंद ही थी। तो इस साल के अंत में निर्यात में 15% की वृद्धि होने की उम्मीद है, मतलब 2021 मतलब 2021 में 15% बढ़ने की उम्मीद है। उसके बाद जो ऑल इंडिया अगरबत्ती मैन्युफैक्चरर्स और एसोसिएशन जो है उनका कहना है, अर्जुन अध्यक्ष अर्जुन रंगा, उनका कहना है कि आपूर्ति श्रृंखला में व्यवधान के बावजूद अगरबत्ती में अगरबत्ती की मांग में कोई खास गिरावट नहीं है। मतलब कुछ कुछ प्रॉब्लम्स जो आती ही रहती है, जैसा अभी कोविड हो गया, अभी और कोई चीज़ें हो गई, तो उसमें भी कोई खास असर नहीं दिखा है गिरावट जो है होने में। उसके बाद आप आगे पढ़िए तो इस वेबसाइट में आगे कुछ लिखा हुआ है, पिछले साल अगरबत्ती उद्योगों के लिए दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। वो है पहला जून जून और जुलाई का महीना जिससे त्योहारी सीज़न की शुरुआत हो जाती है और मांग में वृद्धि हो जाती है, मतलब फेस्टिवल सीज़न जो है स्टार्ट हो जाती है जून और जुलाई के महीने से, और वहाँ से जो है डिमांड बढ़ जाती है। उसके बाद दिवाली के बाद जो है डिमांड में गिरावट देखने को मिलती है, मतलब फेस्टिवल सीज़न ऑफ हो जाने के बाद, जैसा कि आप जानते होंगे दिवाली के बाद जो है फेस्टिवल सीज़न जो है ख़त्म हो जाता है, जिनकी वजह से अगरबत्ती में थोड़ी सी गिरावट दिखने को मिलती है। इसका इनका ऐसा इसमें कहना है। और वैसा ही होता है दिवाली के बाद आप देखे भी होंगे कि जो है डिमांड काफ़ी कम हो जाती है अगरबत्ती मार्केट में। और उसके बाद जो यहाँ जो है लिखा हुआ है आगे, कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के लिए देशव्यापी तालाबंदी के कारण कारखानों कुछ महीनों के लिए कारखाने और मैन्युफैक्चरर जो है बंद थे। उसके बाद तत्काल सुधार हुआ 2021 में कोरोना वायरस थोड़ा सा कम होने के बाद। और इसमें लिखा है कि आप यहाँ से थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिए कि 2021 के अंत तक अगरबत्ती का मौजूदा बाज़ार 7000 करोड़ रुपए से 8000 करोड़ रुपए तक पहुँचने की संभावना है। इतनी बड़ी रकम, आप एक बार और कोशिश कीजिए देखने की, आपको शायद दिख रहा होगा। अगरबत्ती का बाज़ार मौजूदा 7000 करोड़ रुपए से 8000 करोड़ रुपए तक पहुँचने की संभावना है। 8000 करोड़ रुपए बहुत बड़ी रकम होती है और इतना बड़ा है हमारा अगरबत्ती का मार्केट। उसके बाद जो है हम यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं। शुरुआत में लॉकडाउन के कारण निर्यात में गिरावट आई थी, जो कि बाज़ार खुलने के साथ ही बढ़ गया। मतलब लॉकडाउन के बाद जो है मार्केट में तेज़ी देखी गई है। और अप्रैल सितंबर 2020 के दौरान निर्यात राजस्व 346 करोड़ रुपए को पार कर गया था। मतलब जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो किया था, मतलब भारत से बाहर के देशों में भेजा गया था, वो 346 करोड़ रुपए के पार चला गया था। उसके बाद भारतीय अगरबत्ती का निर्यात 150 से अधिक देशों में किया जाता है, जिसमें अमेरिका, ब्रिटेन, मलेशिया और नाइजीरिया शीर्ष बाजार है। मतलब 150 देशों में जो है अगरबत्ती भारत से भेजी जाती है, एक्सपोर्ट की जाती है। 8000 करोड़ रुपए का मार्केट, तो इसमें हम छोटे मैन्युफैक्चरर्स जो हैं उनको सीखने की बात है कि इतने बड़े मार्केट में हम जो है बहुत पीछे रहते हैं। मतलब जो हमारी सोच होती है वो काफ़ी छोटी होती है। हम आगे जो इस बिज़नेस में जो सीखने की संभावनाएं हैं उनको हम समझ ही नहीं पाते। मतलब किस हद तक इसमें जो है काम किया जा सकता है, जैसा कि आपको ये दिख ही रहा होगा। और मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि हमारी जो सोच है उसको हमें चेंज करनी होगी, मतलब बदलना होगा। अगर आपको काम करना है तो स्टार्टिंग स्मॉल केस से भी आप स्टार्ट कर रहे हो तो आपकी सोच ये होनी चाहिए कि अभी इतना कमा रहे हैं तो आगे जाके हम इसमें कुछ अच्छे से अच्छा और कुछ बड़ा काम करके भी प्रॉफिट जो है निकाल सकते हैं। तो सब चीज़ सोच के ऊपर डिपेंड होती है। अगर आपको अच्छे से काम करना है तो आपको विज़न आपका रखना पड़ेगा। आपका विज़न ही आपको इस बिज़नेस में काम करवाएगा। और अगर आप छोटी सोच लेके चलोगे तो छोटी सोच में यही होगा कि आ, कुछ काम कर लें और कुछ पैसा कमा लें, फिर आगे बंद। तो बिज़नेस में काम करना है तो आपको विज़न तैयार करना पड़ेगा और विज़न के थ्रू आपको काम करना पड़ेगा, तभी आप एक अच्छे इसमें बिज़नेस में कामयाब हो पाएंगे और अच्छे से अच्छा जो है काम कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये आ, हम सब के लिए था, चाहे एक मैन्युफैक्चरर्स हो या फिर जो है स्मॉल कोई बिजनेस आपने स्टार्ट किया उसके लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।